हेलो एवरीवन, इस वीडियो में देखेंगे Reasoning का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं, तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। यदि किस किसी कूट भाषा में C A P T I A L capital को C P A T I L A लिखा जाता है तो उसी कोड भाषा में P E R S O N S को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो यहाँ से देखिए इसको कैसे लिखा है। सी को यहाँ पे लिख दिया है, उसके बाद दो वर्ड, दो दो वर्ड को यहाँ से देखिए, दो ए पी है तो पी ए लिखा है, उसके बाद I T है तो टी ए लिखा है, उसके बाद ए एल है तो एल ए लिखा है, मतलब उल्टा के लिख दिया गया है। तो पी को क्या करेंगे, यहाँ से पी को रहने देंगे, फिर दो वर्ड यहाँ से लिखेंगे तो आर है तो ई आर है तो आर ई लिखेंगे, उसके बाद एस ओ है तो ओ एस लिखेंगे, उसके बाद एन एस है तो एस एन लिखेंगे। अब ऑप्शन चेक कीजिए किस ऑप्शन में है ऐसा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे एन है, लास्ट में एन एन है, ये एन, तो देखिए P R E O double S N किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर डी है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी कूट भाषा में जी ए वी को एट टू थ्री सेवन लिखा जाता है तो बैट को नौ सौ चौबीस लिखा जाता है, तो गेट को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो देखिए नंबरिंग नहीं कर करना है इसमें, देखिए सभी वर्ड इसमें मिल रहा है ऊपर वाले से और दोनों से। तो जी को यहाँ क्या लिखा है, एट लिखा है, तो यहाँ वाला भी जी को एट लिखेंगे। उसके बाद ए को क्या लिखा है, यहाँ पे टू लिखा है, तो इस जगह टू लिखेंगे। अब देखेंगे टी को क्या लिखा है, टी को यहाँ पे देखिए चार लिखा है, तो इस जगह से चार लिखेंगे। उसके बाद ई को क्या लिखा है, यहाँ ई है, लास्ट में सेवन है, तो इसको सेवन लिखेंगे। अब बेरासी सैंतालीस देखिए किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। राकेश किसी बिंदु से दक्षिण दिशा में चार किलोमीटर चलता है और वह बाएं मुड़कर छः किलोमीटर चलता है और पुनः बाएं मुड़कर चार किलोमीटर चलता है। अब उसका मुख किस दिशा में होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण जान लेते हैं। तो ऊपर में होगा हमेशा नॉर्थ, नीचे होगा साउथ मतलब दक्षिण, और दाएं साइड में होता है पूरब, बाएं साइड में होता है पश्चिम, ईस्ट वेस्ट, यहाँ से वेस्ट हो जाएगा, ये पश्चिम होता है। तो देखिए यहाँ से बनाते हैं, कहीं से बिंदु लेते हैं, लेकिन दक्षिण की दिशा की ओर जा रहा है, तो कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ, कितना, चार किलोमीटर। उसके बाद बोल रहा है वहाँ से फिर बाएं मुड़ता है, तो बाएं मुड़ेगा यहाँ है तो इस प्रकार से बाएं मुड़ेगा, कितना, छः किलोमीटर चल रहा है। उसके बाद और फिर पुनः बाएं मुड़ता है, बाएं मुड़ेगा तो फिर यहाँ से ये क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ, कितना चल रहा है, चार किलोमीटर। अब उसका मुख किस दिशा में, ऊपर कौन सा दिशा हो जाएगा, उत्तर होगा, यहाँ पे देखिए ऊपर उत्तर है, आंसर कौन सा हो जाएगा, उत्तर, option number A, option number A सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित श्रृंखला में लुप्त संख्या की पहचान कीजिए। दो पैंसठ उनसठ बारह तिरपन डबल क्वेश्चन मार्क है। तो यहाँ से देखिए दो से सात जो हो रहा है यहाँ क्या हो रहा है, प्लस फाइव हो रहा है। सात से बारह हो रहा है, सात पाँच बारह होता है। फिर बारह में सात जोड़ लेंगे, बारह में पाँच जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा, बारह में पाँच जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा, सत्रह। तो सत्रह यहाँ पे क्वेश्चन मार्क पे इस जगह कौन सा आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा। अब देखिए यहाँ से पैंसठ से उनसठ हो रहा है, पैंसठ से उनसठ हो रहा है, कितना हो रहा है, माइनस छः हो रहा है। फिर उनसठ में माइनस छः कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, तिरसठ आ जाएगा। यहाँ से माइनस छः हो रहा है। फिर तिरपन में माइनस छः घट करेंगे, तिरपन में छः घटा लेंगे कितना आ जाएगा, सैंतालीस। तो देखिए यहाँ से आ जाएगा इसका सैंतालीस, सत्रह और सैंतालीस किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। छः को ऐसा क्या करे जो इक्कीस आ जाए और तीन को क्या करे, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है। तो देखिए कुछ भी करेंगे तो नहीं आएगा। तब क्या कर सकते हैं, यहाँ से छः में अगर पंद्रह जोड़ लेते हैं तो यहाँ कितना आ जाएगा, इक्कीस आ जाएगा। तो तीन में भी पंद्रह जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा, अठारह। अठारह देखिए ऑप्शन नंबर बी में, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि छः गुना तीन प्लस कितना दिया गया फाइव बराबर टेन, तो आठ गुना दो प्लस फाइव बराबर बीस हो तो चार गुना दो प्लस आठ। तो यहाँ पे देखिए इसका भी बहुत सारा तरीका है, इसमें आपको दो तरीका बताएंगे और जो तरीका अपनाएंगे सभी में यूज करना होगा। यहाँ से देखिए तीन गुना छः गुना तीन है, तो अगर यहाँ पे भाग का चिन्ह दे देते हैं तो छः को तीन से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा दो, और यहाँ प्लस है तो इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना आ जाएगा दस आ जाएगा। यहाँ पे दिया गया है। आगे भी यहाँ पे भाग का चिन्ह देंगे तो ये कितना आ जाएगा चार, और प्लस के जगह मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा बीस। यहाँ भी वही करना है, मल्टीप्लाई के जगह भाग देंगे तो यह भाग देंगे तो कितना आ जाएगा दो, और यहाँ पे प्लस के जगह मल्टीप्लाई करना है, यहाँ से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा सोलह। सोलह देखिए ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। दूसरा तरीका क्या कर सकते हैं, दूसरा तरीका बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से देखिए ध्यान से, ये छः और ये लास्ट वाले नंबर को मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा तीस, और बीच वाले नंबर को भाग दे देंगे बीच वाले से, ये तीन जो है कितना आ जाएगा दस। आगे भी वही करेंगे, आठ पंचे कितना आ जाएगा चालीस, और चालीस को दो से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा बीस। तो यहाँ वाला बीस आ रहा है, तो ये क्वेश्चन मार्क जो पूछा वही भी कर, वही करेंगे ऊपर में जो कर रहे थे। आठ चौके कितना आ जाएगा बत्तीस, और बत्तीस को दो से भाग दे देंगे, कितना आ जाएगा? सोलह। सोलह देखिए ऑप्शन नंबर ए में है। जो तरीका अच्छा लगे बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित श्रृंखला में लुप्त संख्या की पहचान करें। पच्चीस, तेईस, पाँच, पच्चीस, सात, सत्ताईस, नौ, इकतीस, चार, तिरपन, क्वेश्चन मार्क। यहाँ देखिए पाँच से सात, सात से नौ हो रहा है, फिर यहाँ पे घट रहा है, तो इस प्रकार से नहीं बनेगा। तब दूसरा तरीका सोच सकते हैं। देखिए ये तेईस किन किन संख्याओं से मिलके बना है? दो और तीन से, तो ये दोनों नंबर को जोड़ लेंगे तो ये पाँच आ जाएगा। फिर ये पाँच दो, ये आगे वाला नंबर सात आ जाएगा, सात और दो को जोड़ेंगे तो ये नौ आ जाएगा, तीन और एक को जोड़ेंगे तो चार आ जाएगा। तो पाँच और तीन को जोड़ लेंगे तो इसके जगह कितना आना चाहिए? आठ आना चाहिए। आठ देखिए किस ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। निम्न में से कौन सा आरेख शिक्षित वकील और शिक्षक के बीच सही संबंध दर्शाता है? तो यहाँ पे देखिए शिक्षित क्या होगा, वकील भी शिक्षित होगा और शिक्षक भी शिक्षित होगा। तो इसके लिए सबसे पहले ये शिक्षित का बन गया, इसमें से वकील होगा अलग और शिक्षक होगा अलग। तो देखिए किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि जनवरी का प्रथम दिन सोमवार है तो फरवरी का प्रथम दिन क्या होगा? तो जनवरी में कितना दिन होता है? इकतीस दिन होता है। तो प्रथम दिन अगर मान लेते हैं प्रथम दिन सोमवार है, यहाँ से लिख लेते हैं सोमवार है, तो अगर इसमें से सात दिन जोड़ लेंगे तो आठ तारीख को, यहाँ पे सात दिन जोड़ेंगे तो आठ तारीख को कौन सा दिन हो जाएगा? सात दिन जोड़ेंगे तो आठ तारीख को फिर से क्या हो जाएगा? सोमवार होगा, यहाँ से सोमवार। फिर इसमें आठ सात दिन जोड़ लेंगे, आठ सात कितना आ जाएगा? पंद्रह। पंद्रह तारीख को भी सोमवार होगा। फिर से सात तारीख जोड़ लेंगे, पंद्रह सात, सात पाँच बारह, बाईस तारीख को भी कौन सा दिन हो जाएगा? सोमवार होगा। फिर यहाँ पे सात तारीख जोड़ लेंगे, सात दिन जोड़ लेंगे तो उनतीस, उनतीस तारीख को भी सोमवार होगा। अगर और कितना दिन होता है? इकतीस दिन होता है। तो यहाँ से देखिए तीस और इकतीस, तो यहाँ से सोमवार था, ये हो जाएगा मंगल और आगे हो जाएगा कौन सा? बुधवार। पूछा क्या है? फरवरी का प्रथम दिन, तो बुधवार यहाँ से आ गया था, तो फरवरी का बुध, ये बुधवार है, तो आगे ये फरवरी का जैसे एक, एक तारीख आएगा तो कौन सा दिन हो जाएगा? बृहस्पतिवार। बृहस्पतिवार देखिए ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। इसका दूसरा तरीका भी बना सकते हैं और करके, कितना दिन होता है जनवरी में? इकतीस दिन होता है, तो इकतीस लिखेंगे और इसको सात से भाग दे देंगे, सात चौके अट्ठाईस, शेष कितना दिन बचा? तीन दिन। तो यही तीन दिन एक्स्ट्रा इसमें जोड़ लेना है। सोमवार में तीन दिन जोड़ लेंगे, मंगलवार, बुधवार और बृहस्पतिवार। कौन सा आंसर आ जाएगा? बृहस्पतिवार, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। कैसे बना सकते हैं, ध्यान से देखिए। ए बी सी डी आई जे के, तो बी जो है कितने नंबर पे आता है, दो नंबर पे, सी आता है तीन नंबर पे और डी आता है चार नंबर पे। मल्टीप्लाई करेंगे, जोड़ेंगे या घटाएंगे तो यहाँ से कितना अठारह नहीं आएगा। तब क्या कर सकते हैं, ये सभी नंबर को जोड़ लेंगे, दो तीन चार, तो सात दो नौ आ जाएगा। नौ को दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा अठारह, तो यहाँ वाला दिया गया है। आई देखिए कितने नंबर पे आता है, नौ नंबर पे, जे आता है दस नंबर पे और के आता है ग्यारह नंबर पे। तो सभी नंबर को जोड़ लेंगे, दस नौ उन्नीस और ग्यारह, ग्यारह जोड़ लेंगे तो उन्नीस और ग्यारह जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा तीस, और तीस को दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा साठ। साठ देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।